जय हिंद दोस्तों, Master ji info चैनल पर आप सबों का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग देखने वाले हैं एडुटेरिया का वार्षिकांक 2022 का नवंबर 2021 से नवंबर 2022 में 750 से प्लस 750 से भी अधिक वस्तुनिष्ठ प्रश्न का जो अंतिम में प्रैक्टिस सेट दिया रहता है दोस्तों, उस प्रैक्टिस सेट में सेट नंबर फाइव देखने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आज हम लोग एडुटेरिया का प्रैक्टिस सेट फाइव देखने वाले हैं, जिसमें 750 से भी अधिक प्रश्न दिए गए हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों देखते हैं आज का प्रैक्टिस सेट। वीडियो अगर अच्छा लगे तो Master ji info को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया गया है। बिहार सचिवालय संबंधित बहुत सारे प्रैक्टिस सेट भी अपलोड कर दिए गए हैं, आप एक बार ज़रूर जाके देख लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दक्षिण कोरिया में आयोजित आईएसएसएफ विश्व कप 2022 में पुरुषों की स्कीट स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय निशानेबाज कौन बने? साथ ही भारत के पदक तालिका में पहला स्थान प्राप्त हुआ। तो फर्स्ट का जो यहाँ पर सही आंसर होने वाला है दोस्तों वह क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा मिराज अहमद खान, मिराज अहमद खान। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह भारत का 100 परसेंट लैंड लॉर्ड मॉडल वाला पहला बंदरगाह हो गया है? तो लैंड लॉर्ड वाला पहला बंदरगाह बन गया है जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह, जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें दोस्तों, N A L S A NALSA, NALSA के कार्यकारी अध्यक्ष और उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश यू यू ललित ने 18वीं अखिल भारतीय विविध सेवा प्राधिकरण की बैठक के दौरान आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस संचालित देश के पहले डिजिटल लोक अदालत का शुभारंभ कहाँ किया है? तो तीन का यहाँ जो सही आंसर होने वाला है दोस्तों वो हो जाएगा जयपुर में किया है। कहाँ किया है? जयपुर में किया है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। हाल ही में हुई नियुक्तियों में कौन सुमेलित है? हाल ही में हुई नियुक्तियों में कौन सुमेलित है? तो दिनेश गुणवर्धन श्रीलंका के पंद्रहवें प्रधानमंत्री बने हैं, सही है। दिनेश गुणवर्धन श्रीलंका के पंद्रहवें प्रधानमंत्री हैं, is the right. Sheikh Ahmad Nawaf Al Ahmad Al Sabah Kuwait के नए प्रधानमंत्री बने, ये भी सही है दोस्तों। अगला बात करें, जॉर्ज भट्टाचार्य एफ I F S के महानिदेशक हैं, ये भी सही है। तो उपयुक्त में से सभी सही हो जाएंगे, option number D is the right answer. Shrimati Draupadi Murmu के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो श्रीमती द्रौपदी मुर्मू के बारे में विचार करना है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। वह भारत की पहली आदिवासी राष्ट्रपति हैं जिनका संबंध संथाल जनजाति से है, बिल्कुल सही है। विपक्ष के उम्मीदवार यशवंत सिन्हा को हराकर द्रौपदी मुर्मू देश के पंद्रहवें राष्ट्रपति बने, ये भी दोस्तों सही है। विपक्ष के उम्मीदवार कौन थे? यशवंत सिन्हा थे, और अभी द्रौपदी मुर्मू जो हैं भारत के पंद्रहवें राष्ट्रपति के रूप में बने हैं, ये भी जरूर मतलब इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है दोस्तों, क्योंकि इस ये पर इस दूसरा नंबर का जो ऑप्शन है ये बीपीएससी के एग्जाम में पूछा गया था। तीसरा नंबर ऑप्शन है दोस्तों, पहला और दूसरा तो सही है। तीसरा देखते हैं, वह आज़ादी के बाद पैदा होने वाली पहली राष्ट्रपति है, बिल्कुल सही है दोस्तों। वह भारत की सबसे कम उम्र की राष्ट्रपति है, तो ये भी सही हो जाएगा दोस्तों। चलते हैं, देख लेते हैं ऑप्शन। तो one two three four is the right answer. Sorry दोस्तों, one two three four is the right answer. तो पाँच का जो यहाँ पर सही आंसर होने वाला है दोस्तों हो जाएगा one two three four is the right answer, यानी कि सभी का सभी सही है। Option number C is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की बात कर लेते हैं दोस्तों। सिक्स नंबर प्रश्न, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2022 के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप के संबंध में पूछ रहा है कौन सा कथन सही है। तो चलते हैं चेक कर लेते हैं दोस्तों कि कौन सा इसमें कथन सही है। तो बात करें दोस्तों, नीरज चोपड़ा विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में अट्ठासी पॉइंट तेरह मीटर दूर भाला फेंक कर रजत पदक जीता, तो बिल्कुल सही है। भारत ने अब तक विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में दो पदक अपने नाम किए हैं। अंजू बेबी जॉर्ज ने 2003 में लॉन्ग जंप में कांस्य पदक जीता था, बिल्कुल सही है दोस्तों। विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप का आयोजन 15 जुलाई से 24 जुलाई तक अमेरिका के ऑरेगन में किया गया। जी हाँ दोस्तों, अमेरिका के ऑरेगन में विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप का आयोजन किया गया है। तो सभी का सभी सही है, तो option number D is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। सातवें नंबर प्रश्न की बात करें दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो Master ji info को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बिहार सचिवालय और एडुटेरिया से संबंधित सारे करंट अफेयर आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। किस राज्य का बुरहानपुर जिला देश का पहला हर घर जल वाला प्रमाणित जिला बन गया है? तो यह प्रमाणित जिला कहाँ का बन गया है दोस्तों? तो यह बन गया मध्य प्रदेश का बुरहानपुर जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, हाल ही में हुए निधन के संबंध में कौन सुमेलित है? तो हाल ही में निबंध के निधन जो हुआ था, निधन के संबंध में कौन यहाँ पर सुमेलित है ये पूछा जा रहा है दोस्तों। तो अनंत यशवंत खरे मराठी लेखक थे, इनका निधन हो गया है, सही है। भूपेंद्र सिंह ना गायक थे, इनका भी निधन हो गया, ये भी सही है। पी गोपीनाथ गांधीवादी विचारक और स्वतंत्रता सेनानी थे, ये इनका भी निधन हो गया है। तो उपयुक्त में से सभी सही हैं दोस्तों, हाल ही में इन सबों का निधन हो गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, नीति आयोग द्वारा जारी इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2021 के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? तो असत्य कथन को यहाँ पर पहचानना है, तो ध्यान से देखेंगे असत्य कथन कौन सा है। तो पहला ही कथन असत्य हो जाएगा दोस्तों कि गुजरात के प्रमुख राज्यों की श्रेणी के में शीर्ष पर नहीं है, नीचे है। तो मणिपुर पूर्वोत्तर और पहाड़ी राज्यों की श्रेणी में शीर्ष पर सही है। चंडीगढ़ केंद्र शासित प्रदेशों और शहर राज्यों की श्रेणी में शीर्ष पर है, ये भी सही है। तो दोस्तों ए और बी सही हो जाएगा, जबकि ए गलत है, असत्य कथन चुनना था। Option A is the right answer. Next question की बात करें, जुलाई 2022 में स्पेन और नीदरलैंड में आयोजित एफआईएच महिला हॉकी विश्व कप 2022 का खिताब किस देश ने जीता? तो 10 का यहाँ जो सही आंसर होने वाला है नीदरलैंड ने जीता।
एफआईएच महिला हॉकी विश्व कप 2022 नीदरलैंड ने जीता, ठीक है। किसे हरा कर जीता कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताएं। ग्यारहवें नंबर प्रश्न है, वर्ष 2023 में तेईसवां शंघाई सहयोग संगठन एससीओ शिखर सम्मेलन का आयोजन किस देश में किया गया? तो ग्यारह का यहाँ जो सही आंसर होने वाला है वह क्या हो जाएगा? भारत में। कहाँ? भारत में। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, किस देश की फर्म ने विश्व का पहला बायोलिप्टिस विनाइल रिकॉर्ड बनाया है? तो बारह का यहाँ जो सही आंसर होने वाला है दोस्तों वो हो जाएगा यूनाइटेड किंगडम इंग्लैंड द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, किस भारतीय महिला बैडमिंटन खिलाड़ी ने सिंगापुर ओपन 2022 जीतकर अपने करियर का पहला सुपर 500 खिताब जीत लिया है? तो सुपर 500 खिताब जीतने वाली प्रथम महिला कौन बन गई? पीवी सिंधु। कौन बन गई दोस्तों? पीवी सिंधु बैडमिंटन खिलाड़ी। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, शिक्षा मंत्रालय द्वारा जारी राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग फ्रेमवर्क एनआईआरएफ 2022 में किस संस्थान को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो आईआईटी मद्रास को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। पंद्रह नंबर प्रश्न की बात करें, हाल ही में किस राज्य द्वारा E F I R electronic F I R सेवा और एक पुलिस ऐप लॉन्च किया गया जिसकी मदद से अब लोग ऑनलाइन एफआईआर दर्ज कर सकेंगे? तो ऑनलाइन एफआईआर दर्ज करने के लिए कहाँ? तो उत्तराखंड में। कहाँ दोस्तों? उत्तराखंड में इस तरह का काम किया गया है। सिक्सटीन नंबर प्रश्न है, हाल ही में vehicle location tracking device V L T D को इमरजेंसी रिस्पांस सपोर्ट सिस्टम से जोड़ने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो ये भारत का जो पहला राज्य है वो हिमाचल प्रदेश है दोस्तों, हिमाचल प्रदेश है is the right answer sixteen का डी। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। सेवेंटी नंबर प्रश्न है, स्टार्टअप सागर डिफेंस इंजीनियरिंग द्वारा विकसित भारत के पहले मानव वाहन ड्रोन डैश का अनावरण किया है। तो मानव वाहन ड्रोन जो है किसका अनावरण किया है? तो वरुण का अनावरण किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश के सांसद ने भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई अध्यक्ष सौरव गांगुली को सम्मानित किया गया है? तो सौरव गांगुली को सम्मानित किया गया है ब्रिटेन द्वारा। किसके द्वारा? ब्रिटेन द्वारा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। टाइम पत्रिका द्वारा जारी world 50 greatest place of 2022 में भारत के कौन से शहर शामिल हैं? तो भारत के यहाँ जो शहर शामिल है दोस्तों अहमदाबाद और केरल। क्या हो जाएगा? अहमदाबाद और Kerala, B is the right answer, ठीक है। ट्वेंटी नंबर प्रश्न की बात करें, 22 जुलाई 2022 को अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार घोषणा की गई, इसके संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो विचार करना है दोस्तों, इनमें से कौन सा कथन सही है ये पता लगाना है। तो 20 का देख लेते हैं दोस्तों कौन सा कथन सही है। तो देख लेते हैं दोस्तों कि सर्वश्रेष्ठ अभिनेता यानी कि अड़सठवां फिल्म पुरस्कार है, ये हमें ध्यान रखना है। अड़सठवां फिल्म पुरस्कार सर्वश्रेष्ठ अभिनेता Ajay Devgn Tanhaji the unsung warriors के लिए चुना गया और सूर्या को सौराई पिट्टू के लिए चुना गया, दोनों सही है दोस्तों। Best feature film Soorarai Pottru था तमिल फिल्म, तो ये भी सही है दोस्तों, दूसरा भी सही है। बेस्ट एक्ट्रेस अर्पणा बाल मुरली जो कि सोराई पट्टू की थी, ये भी सही है।
सर्वाधिक फिल्म अनुकूलन राज्य मध्य प्रदेश, ये भी सही है। फिफ्थ नंबर प्रश्न है, बेस्ट निर्देशक सच्चिदानंद के आर अयप्पन कोसियुम, ये भी सही है दोस्तों, यानी कि सभी सही हैं। Option number D is the right answer. Next प्रश्न की बात करें ट्वेंटी वन नंबर प्रश्न, हाल ही में किस देश की संसद ने वर्क फ्रॉम होम को कानूनी अधिकारी कानूनी अधिकार बनाने के लिए एक कानून पारित कर दिया है? तो वर्क फ्रॉम होम के लिए कानूनी जो है अधिकार प्राप्त हो गया है, यह कहाँ? तो नीदरलैंड में वर्क फ्रॉम होम के लिए। जुलाई 2022 में भारत ने किस देश के साथ समुद्री शिक्षा सहित शैक्षणिक योग्यता की परिस्थिति पारस्परिक मान्यता और स्वास्थ्य देखभाल कार्यबल पर एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो, तो ट्वेंटी टू का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यूके, इंग्लैंड द्वारा, ठीक है। ट्वेंटी थ्री नंबर प्रश्न है, वित्त मंत्रालय द्वारा जारी अधिसूचना के अनुसार भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की बिक्री के लिए जीएसटी दर कितनी है? तो भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की बिक्री के लिए जीएसटी दर है जीरो परसेंट। क्या है दोस्तों? Zero percent. Twenty four number प्रश्न है, सोलह जुलाई 2022 को पैंतीस साल की सेवा अवधि के बाद किस भारतीय नौसेना को पनडुब्बी को सेवामुक्त कर दिया गया? तो पैंतीस साल के बाद किस नौसेना पनडुब्बी को सेवामुक्त कर दिया गया है? तो आईएनएस सिंधु ध्वज। आईएनएस सिंधु ध्वज को पैंतीस साल की सेवावधि के बाद भारतीय नौसेना के से पनडुब्बी से मुक्त कर दिया गया है। ट्वेंटी फाइव नंबर प्रश्न है, भारत ने पेरिस समझौते के तहत भारत ने पेरिस समझौते के तहत uni U N F triple C के लिए अपना नवीनतम राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान एन डी सी पेश किया है। एन डी सी से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार किए कीजिए। तो एन डी सी से संबंधित जो निम्नलिखित कथन है दोस्तों, भारत वर्ष 2030 तक अपने सकल घरेलू उत्पाद की उत्सर्जन तीव्रता को 2005 के स्तर से 45 परसेंट तक कम करेगा, बिल्कुल सही है दोस्तों। भारत वर्ष 2030 तक गैर जीवाश्म ईंधन आधारित ऊर्जा संसाधनों में लगभग 50 प्रतिशत संचयी विद्युत शक्ति स्थापित क्षमता हासिल कर लेगा, बिल्कुल सही है दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर जो हो जाएगा एक और दो दोनों सही है, तो option number C is the right answer, दोनों का दोनों सही है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। वीडियो अच्छा लगे तो Master ji info को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बिहार सचिवालय संबंधित बहुत सारे वीडियो आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। अभी हम लोग देख रहे हैं नवंबर 2021 से नवंबर 2022 का करंट अफेयर, जो कि एडुटेरिया पब्लिकेशन का है, जिसमें हम लोग सेट नंबर फाइव देख रहे हैं। ट्वेंटी सिक्स नंबर प्रश्न है, आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाने के लिए इसरो द्वारा भारत की 750 स्कूली लड़कियों लड़कियों द्वारा सरकारी स्कूली बच्चों को अंतरिक्ष की बुनियादी समझ और ज्ञान के साथ प्रोत्साहित करने के लिए विकसित एक उपग्रह डैश को लॉन्च किया गया है। तो कौन सा एक उपग्रह को लॉन्च किया गया है, ये प्रश्न पूछा जा रहा है। तो आज़ादी सेट, आज़ादी सेट को लॉन्च किया गया, आज़ादी सेट को लॉन्च किया गया है। ट्वेंटी सेवन नंबर प्रश्न है, महिलाओं को उनके अधिकारों को कानूनी कानूनों के प्रति जागरूक करने के लिए किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ, मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ को हरी झंडी दिखाई गई? तो ट्वेंटी सेवन का जो यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है ये देख लेते हैं दोस्तों। तो ये हो जाएगा छत्तीसगढ़। क्या हो जाएगा? छत्तीसगढ़। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, ट्वेंटी एट नंबर प्रश्न है, ट्वेंटी एट नंबर, हाल ही में आयोजित संयुक्त सैन्य अभ्यासों के संबंध में कौन सा सुमेलित है? तो ट्वेंटी एट का जो सही आंसर होने वाला है दोस्तों ये देख लेते हैं। अल नजाह जो है भारत और ओमान के साथ सही है। विनबेक्स 2022 भारत और वियतनाम के साथ ये भी सही है। वज्र पहाड़ भारत और अमेरिका के साथ ये भी सही है। उपयुक्त का सभी सही है। Option number D is the right answer. Next प्रश्न की बात करें, 2 अगस्त 2022 को पिंगली वेंकैया के योगदान का उत्सव मनाने के लिए किस उत्सव आयोजन किया गया? तो 29 का जो सही आंसर यहाँ पर होने वाला है वह हो जाएगा तिरंगा उत्सव। क्या हो जाएगा? तिरंगा उत्सव। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, तीसवां नंबर प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। श्री जगदीप धनखड़ देश के चौदहवें उपराष्ट्रपति बने हैं। तो श्री जगदीप धनखड़ जो हैं देश के चौदहवें राष्ट्रपति बने, उपराष्ट्रपति बने हैं, तो ये भी सही है दोस्तों। पंद्रहवें राष्ट्रपति के तौर पर कौन बने हैं? तो श्री द्रौपदी मुर्मू पंद्रहवें राष्ट्रपति और चौदहवें उपराष्ट्रपति कौन बने हैं? तो जगदीप धनखड़। इससे पहले यह पश्चिम बंगाल के राज्यपाल थे। विपक्ष के उम्मीदवार मार्गरेट अल्वा को एक सौ बिरासी वोट मिले थे, ये भी सही है। विपक्ष के उम्मीदवार मार्गरेट अल्वा थे, ये भी सही है। जगदीप धनखड़ का जन्म राजस्थान में हुआ था और उन्हें जुलाई 2019 में पश्चिमी बंगाल के राज्यपाल नियुक्त किया गया था, ये भी सही है। तो उपयुक्त में से एक दो तीन तीनों सही है। Option number D is the right answer. Thirty one number प्रश्न है, बर्किंघम इंग्लैंड में आयोजित राष्ट्रमंडल खेल 2022 से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो थर्टी वन पर विचार करना है दोस्तों, देख लेते हैं थर्टी वन का। तो थर्टी वन पर विचार करना है, क्या लिखा हुआ है? भारतीय महिला हॉकी टीम ने कांस्य पदक जीता, बिल्कुल सही है। दूसरा है, राष्ट्रमंडल खेल में लॉन बाउंस प्रतियोगिता के फाइनल में दक्षिण अफ्रीका को हराकर भारत ने पहली बार गोल्ड मेडल जीता, ये भी सही है। तीसरा है, भारत महिला क्रिकेट टीम को रजत पदक जीता है, ये भी सही है। चौथा है, भारतीय टेबल टेनिस टीम ने भी सिंगापुर को तीन एक से हराकर स्वर्ण पदक जीता है, तो ये भी सही हो जाएगा। तो option number D is the right answer, सभी का सभी सत्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी टू नंबर प्रश्न है, भारत में निम्नलिखित में से किन दो शहरों के मध्य आकाशा एयर की पहली उड़ान का उद्घाटन किया गया है? तो आकाशा एयर की पहली उड़ान का जो उद्घाटन हुआ है ये मुंबई से अहमदाबाद। कहाँ? मुंबई से अहमदाबाद। थर्टी थ्री नंबर प्रश्न है, आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा बढ़े चलो अभियान शुरू किया गया? तो बढ़े चलो अभियान जो शुरू किया गया वह संस्कृति मंत्रालय द्वारा। किसके द्वारा? संस्कृति मंत्रालय द्वारा। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा राज्य के साथ साथ निजी विश्वविद्यालयों और कॉलेजों के एक शक्तिशाली रिसर्च एंड डेवलपमेंट पारिस्थितिकी तंत्र बनाने के लिए S E R B S U R E सर्व श्योर योजना शुरू की गई? तो सर्व श्योर योजना किसके द्वारा शुरू की शुरू की गई? तो विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा। विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा।
थर्टी फाइव नंबर प्रश्न है, किस राज्य में स्थित लंगट सिंह कॉलेज वेधशाला के विश्व की महत्वपूर्ण संकट पात्र विरासत वेधशालाओं को यूनेस्को सूची में शामिल किया गया है? तो थर्टी फाइव का A is the right answer, यानी कि बिहार का। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, भारतीय नौसेना के पोरबंदर में स्थित इनवोलेक I N S S तीन सौ चौदह के पाँच अधिकारियों ने किस विमान पर सवार होकर उत्तरी अरब सागर में पहला सर्व महिला समुद्री टोही और निगरानी अभियान पूरा किया? तो थर्टी सिक्स का यहाँ जो सही आंसर होने वाला है Dornier two two eight, Dornier two two eight द्वारा यह निगरानी अभियान पूरा किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें थर्टी सेवन नंबर, हाल ही में घोषित नए रामसर स्थलों में के संदर्भ में कौन सा सुमेलित नहीं है? तो सुमेलित नहीं ढूंढना है दोस्तों, तो यह सम्मिलित कौन सा नहीं है? तो देख सकते हैं दोस्तों, सिरपुर आर्द्रभूमि मध्य प्रदेश में सही है, नंदा झील गोवा में है ये भी सही है, तापारा झील उड़ीसा में ये भी सही है, जबकि ये जो है रंगनीथुटू पक्षी अभ्यारण्य ये सही नहीं है। तो option number D is the right answer, सही नहीं पूछ रहा था। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। थर्टी एट नंबर प्रश्न, अगस्त दो हज़ार बाईस में नागोर्नो काराबाख को लेकर किन दो देशों के बीच संघर्ष फिर से शुरू हो गया? तो थर्टी एट का जो यहाँ पर सही आंसर होने वाला है आर्मेनिया और अजरबैजान। आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच नागोर्नो काराबाख को लेकर फिर से संघर्ष शुरू हो गया आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच। थर्टी नाइन नंबर प्रश्न है, किस राज्य सरकार द्वारा हाल ही में मुख्यमंत्री समान शिक्षा राहत सहायता एवं अनुदान योजना की शुरुआत की गई? तो थर्टी नाइन का यहाँ जो सही आंसर होने वाला है वह हो जाएगा हरियाणा द्वारा। किसके द्वारा? हरियाणा द्वारा मुख्यमंत्री समान शिक्षा राहत सहायता एवं अनुदान योजना स्टार्ट किया गया। नेक्स्ट प्रश्न है, अगस्त दो हज़ार बाईस में जारी फॉर्च्यून ग्लोबल पाँच सौ सूची में शामिल नौ भारतीय कंपनियों में से किस भारतीय कंपनी को सर्वोच्च स्थान प्राप्त हुआ है? तो यह कौन सी कंपनी है दोस्तों? तो यह रिलायंस इंडस्ट्रीज है। फोर्टी वन नंबर प्रश्न है, भारत सरकार ने किस वर्ष तक देश के कालाजार को खत्म करने का लक्ष्य रखा गया है? तो कालाजार को खत्म करने का लक्ष्य रखा गया है दो हज़ार तेईस तक, दो हज़ार तेईस तक। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। फोर्टी टू नंबर प्रश्न है, अगस्त दो हज़ार बाईस में किस देश ने ऑपरेशन ब्रेकिंग डॉन के तहत हवाई गाजा पट्टी में फिलिस्तीनी इस्लामिक जिहाद समूह पर हमले किए गए हैं? तो फोर्टी टू का जो यहाँ पर सही आंसर होने वाला है वह हो जाएगा दोस्तों इजराइल द्वारा। किसके द्वारा? इजराइल द्वारा। फोर्टी थ्री नंबर प्रश्न है, ऑपरेशन विजय में गनर्स की सर्वोच्च बलिदान को श्रद्धांजलि देने के लिए कारगिल सेक्टर के द्रास स्थित किस पॉइंट को गन हिल नाम दिया गया है? तो गन हिल दिया गया है नाम किसको? तो point five one four zero को। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फोर्टी फाइव नंबर प्रश्न है, वीडियो अच्छा लगे तो Master ji info को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
क्योंकि बिहार सचिवालय संबंधित बहुत सारे वीडियो आपके लिए यहाँ पर अवेलेबल हैं। एडुटेरिया का यह प्रैक्टिस सेट पाँच चल रहा है। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम विधेयक 2021 से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो 44 का जो यहाँ पर सही आंसर होने वाला है उसको देख लेते हैं दोस्तों। 44 का यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा क्या सब, तो पहला, दूसरा और तीसरा तीनों सत्य हैं। विधेयक में विनिर्मित प्रजातियों से संबंधित अनुसूची को खत्म कर दिया गया है, सही है। संशोधित विधेयक में अनुसूचियों की कुल संख्या को छः से घटाकर चार कर दिया गया है, ये भी सही है। यह वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में संशोधन करता है, ये भी सही है। तो option number D is the right answer, one two three तीनों सही है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। फोर्टी फाइव नंबर प्रश्न है कि भारत में मरम्मत के लिए आने वाला पहला अमेरिकी नौसैनिक जहाज डैश चेन्नई में एल एन टी के कटपुल्ली शिपयार्ड में सात अगस्त को पहुंचा था। एल एन टी के शिपयार्ड में सात अगस्त को कौन सा जहाज अमेरिका का पहुंचा जो कि नौसैनिक जहाज है दोस्तों मरम्मत के लिए। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो है U S N S Charles Drew, U N S S Charles Drew जो है option number A is the right answer. Forty six number प्रश्न है, हाल ही में आदिपुरम महोत्सव 2022 का आयोजन किस राज्य में किया गया? तो आदिपुरम महोत्सव 2022 का आयोजन कहाँ किया गया, ये प्रश्न पूछा जा रहा है। तो यह किया गया है तमिलनाडु में। आदिपुरम महोत्सव 2022 का आयोजन तमिलनाडु में किया गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है? सुमेलित खोजना है दोस्तों, इसमें सुमेलित कौन है? तो संजय अरोरा दिल्ली पुलिस के नया आयुक्त हैं, सही है। मुख्तार रोबो अली सोमालिया के धार्मिक मामलों के मंत्री हैं, ये भी सही है। गुस्तावो पेट्रो कोलंबिया के पहले वामपंथी राष्ट्रपति हैं, बिल्कुल सही है। यानी कि सभी सुमेलित हैं। Option number D is the right answer. Forty eight number प्रश्न है, उपराष्ट्रपति द्वारा सराहनीय सेवा और कई उपलब्धियों के लिए किस राज्य की पुलिस को president scholar award, president scholar award किस राज्य की पुलिस को दिया गया? तो ये तमिलनाडु पुलिस को प्रिंसेस प्रेसिडेंट कॉलर अवार्ड दिया गया तमिलनाडु पुलिस को। फोर्टी एट का A is the right answer, Tamil Nadu police. Forty nine number प्रश्न है, यूरोपीय चैंपियनशिप के फाइनल में किस देश ने जर्मनी को दो एक से हराकर अपना पहला U E F A women Europe Euro 2022 का खिताब जीत लिया है? तो 49 का यहाँ जो सही आंसर हो जाएगा इंग्लैंड ने। इंग्लैंड ने वुमेन यूरो 2022 का खिताब जीत लिया है। फिफ्टी नंबर प्रश्न है दोस्तों कि मुंबई के सेंट्रल रेलवे स्टेशन पर हवा की मदद से पानी निकालने वाली मशीन लगाई गई है, जिसे नाम दिया गया है, जिसे क्या नाम दिया गया है? तो नाम दिया गया है मेघदूत। क्या नाम दिया गया है? मेघदूत। तो अभी हम लोगों ने देखा एडुटेरिया पब्लिकेशन का जो नई करंट अफेयर बुक आया है उसमें प्रैक्टिस सेट नंबर फाइव देखा, ठीक है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताएं। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत।